अस्सलाम वालेकुम एस के Rayan kitchen में आप सभी का वेलकम है। आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं एक छोटी सी रेसिपी तंदूरी प्याज की। फ्रेंड्स, इसे आप रायते के साथ में पराठों के साथ में खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही इजी और बहुत झटपट से बन जाने वाली है और इसमें इस्तेमाल होने वाले इंग्रेडिएंट्स भी बहुत कम है। तो फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी बनती है, बहुत स्वादिष्ट है, बहुत लाजवाब है। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कितनी प्यारी लग रही है और खाने में भी उतनी ही टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स, चलते हैं हम अपने रेसिपी की तरफ। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ के पाँच प्याज ले लिए हैं और अच्छे से इसे वॉश कर लिया है। अब हम इसे इस तरह से राउंड शेप में कट कर लेंगे सभी प्याज को। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर हमारा जो प्याज है वो कट कर रेडी हो गया है। अब हम इसे सारे प्याज को छोटा कर लेंगे, हाथों के हेल्प से हल्के हल्के हाथ से इसे मसल लेंगे और सारे प्याज को हम अलग-अलग कर देंगे। तो फ्रेंड्स, इसमें अब हम ब्लैक पेपर, काली मिरी का पाउडर ऐड करेंगे। अब हम इसमें वन टेबलस्पून लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। इसमें हम वन टेबलस्पून काला नमक ऐड करेंगे। इसमें हम विनेगर, प्लेन विनेगर जो होता है वो ऐड करेंगे। अगर आपके पास प्लेन विनेगर ना हो तो आप इसकी बजाय नींबू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने टू टेबलस्पून प्लेन विनेगर इस्तेमाल किया है और अब इसे हाथों की मदद से अच्छे से सभी इंग्रेडिएंट्स को मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स देखा आपने, बहुत ही सिंपल सी और झटपट बनने वाली रेसिपी है ये। आप इसे बिरयानी के साथ में, पुलाव के साथ में, पराठों के साथ में खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स लीजिए, हमारा जो है तंदूरी प्याज बनकर रेडी हो गया है। Very tasty and very easy. तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो की तरफ से, तब तक के लिए बाय बाय।